Brought to you by Agilus Diagnostics.
Agilus Diagnostics.
Ukraine और रूस के बीच चल रहे युद्ध की स्थिति ने दुनिया को कई तरह की राजनीतिक और कूटनीतिक उथल-पुथल में डाल रखा है। इस संघर्ष ने कई देशों को अपनी राजनीतिक नीतियों और रणनीतियों को फिर से परिभाषित करने के लिए मजबूर किया। लेकिन इन सब के बीच यूक्रेन के राष्ट्रपति, जो खुद एक कॉमेडियन रहे हैं, अब वैश्विक राजनीति और कूटनीति के समझ के सवालों के घेरे में आ गए। ताजा बयान में यूक्रेन ने भारत को लेकर एक ऐसा बयान दिया जिसे न केवल गलत कहा जा रहा बल्कि ये भारत के लिए धमकी भरा है। यूक्रेन ने भारत से रूस यूक्रेन युद्ध को समाप्त करने में और अधिक सक्रियता की मांग की है। साथ ही ये भी कहा है कि अगर भारत संयुक्त राष्ट्र में स्थायी सीट चाहता है तो उसे इस मामले में और प्रयास करने होंगे। यह बयान न केवल यूक्रेन की राजनीतिक समझ को सवालों के घेरे में लाता है बल्कि उसकी वर्तमान स्थिति और वैश्विक राजनीति में उसकी भूमिका पर भी प्रश्न चिन्ह खड़े करता है। ऐसे समय में जब यूक्रेन को अंतर्राष्ट्रीय मदद और समर्थन की जरूरत है, उसने भारत के सामने एक ऐसी शर्त रख दी जो कि धमकी की तरह सुनाई देती है। इस पूरे घटनाक्रम ने एक बार फिर से यह साबित कर दिया कि यूक्रेन की कूटनीति नासमझी और दिशाहीनता से भरी हुई है। यूक्रेन ने हाल ही में भारत के प्रति एक गलत और बेतुका बयान दिया। यूक्रेन ने भारत से यह मांग की कि अगर भारत संयुक्त राष्ट्र में स्थायी सदस्यता चाहता है तो उसे रूस यूक्रेन युद्ध को समाप्त करने में ज्यादा मेहनत करनी होगी। यह बयान तब सामने आया जब यूरोप से लेकर अमेरिका तक के कई देश ये कह चुके हैं कि भारत इस युद्ध को रोकने में एक अहम भूमिका निभा सकता है। लेकिन यूक्रेन ने इस बात को एक कदम आगे ले जाते हुए अपने बयान को धमकी भरे लहजे में कह दिया। यूक्रेन का कहना है कि अगर भारत को संयुक्त राष्ट्र में स्थायी सदस्यता चाहिए तो उसे रूस पर दबाव बनाकर युद्ध को समाप्त करवाने में सक्रिय भूमिका निभानी होगी। ये ध्यान देने वाली बात है कि अमेरिका और ब्रिटेन जैसे शक्तिशाली देश जो संयुक्त राष्ट्र में भारत की स्थायी सदस्यता का समर्थन करते हैं, उन्होंने कभी भी भारत के सामने ऐसी कोई शर्त नहीं रखी। अमेरिका और ब्रिटेन जैसे देशों ने हमेशा भारत की भूमिका को सम्मानित किया और उसे एक महत्वपूर्ण साझेदार के रूप में देखा। लेकिन यूक्रेन, जो खुद एक कमजोर और संघर्षग्रस्त देश है, अब भारत के प्रति इस तरह की धमकी भरी भाषा का इस्तेमाल कर रहा, जो उसकी राजनीतिक अपरिपक्वता को दिखाता है। दुनिया के कई बड़े देश ये मानते हैं कि भारत रूस और यूक्रेन के बीच एक मध्यस्थ की भूमिका निभा सकता है। भारत ने हमेशा शांति और स्थिरता का समर्थन किया और उसने युद्ध के समाधान के लिए लगातार कोशिशें की। लेकिन यूक्रेन ने जिस तरह की धमकी भरी भाषा का इस्तेमाल किया वो उसकी कमजोर और दिशाहीन कूटनीति का परिचायक है। भारत जैसे देश के साथ धमकी की भाषा में बात करना यूक्रेन की एक बड़ी भूल है।
खैर, यूक्रेन ने भारत को एक तरफ शांति शिखर सम्मेलन का प्रस्ताव दिया और दूसरी तरफ उसे धमकी भी दी। यह स्पष्ट रूप से दिखाता है कि यूक्रेन भारत को धोखा देने का प्रयास कर रहा। जब एक देश किसी दूसरे देश से मदद मांगता है तो उसे सम्मान और सहयोग की भावना के साथ बातचीत करनी चाहिए, न कि धमकी और शर्तों के साथ। यूक्रेन का यह कदम उसकी कूटनीति की नासमझी और गलत दिशा को दिखा रही है। अब आपका क्या कुछ कहना है इस रिपोर्ट पर और यूक्रेन के बयान को लेकर कमेंट कर कर जरूर बताएं। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat tak.